वेल्कम डियर फ्रेंड्स बेजिक एंजिनेरिंग ड्राइंग ना ओनलाइन सेसन मा हुँ आरेज प्रजापती जीपी पालानपूर्थी आपनों स्वागत करूशू आजे आपड़े ड्राइंग सीट नमबर पाँच के जे प्रोजेक्शन अब पॉइंट्स ये चलावानी से जे प्रोब्लम नमबर एक से प्रोजेक्शन अब पॉइंट्स फॉर तैन वेरियस कंडिशन्स तो आपनने डेटा आपेला से येमा अलग-अलग कंडिशन अपेली से कजे माँ पांच आपेली से ने पांच आपड़े next session मा चालू करिए तो data जो ही लो तम्य के अलग-अलग points है point A is 40 mm above HP and 10 mm in front of VP point B is 35 mm below HP and 20 mm in front of VP point C is 20 mm above HP and 35 mm sorry 30 mm behind VP fourth point D is 25 mm below HP and 40 mm behind VP and fifth number point E is 15 mm below HP and 45 mm in front of VP तो आ दरेक point आपड़े एकज प्रब्लम मा दोरवान आशे एक कीवरित ना दोरवान आई हूँ तमने step by step एक एक point समझावतो जोओ अने दोरतो जोओ तो लेट स्टार्ट विस मी आपड़े एक आपड़े प्रब्लम नंबर एक चालू करिये शे 200 mm ये तली राखवान इसे अनने येना विस विस mm आपड़े डिविजन पाड़ी देशू क्याम के एक point माटे एक कज point नी जरू पड़े दरेक point माटे तो आवा अलाग अलाग आपड़े division पाड़ी देशू अब पहल्लों point आपड़े शे तो डेटा मा कीदू के A is 40 mm above HP above HP means above XY line तो 40 mm लेवानो ये थी आप 40 mm distance लेवानो अनने 10 mm in front of VP तो in front of VP अटले it will come below XY line तो 10 mm नीचे लेवानो HP थी उपर कीदू है above HP, HP means horizontal plane horizontal plane नी उपर point छे तो ये XY line नी उपर दोरवानो आप 40 mm छे तो आपड़े ये डाइमेंशन मेंशन करी देशू अनने 10 mm in front of VP अटले के VP अटले vertical plane नी सामे point छे तो ये point तमारे view मा XY line नी नीचे दर्षाव पड़े तो आपड़े ये 10 mm दर्षावानू छे अवे XY नी उपर horizontal plane ना रेफरेंस मा किदू होई तो ये तमारे थाशे elevation तो आपड़े ये डेस दर्षाव पड़े अनने VP ना रेफरेंस मा किदू होई तो ये plan बने अनने plan ने आपड़े ये थी दर्षावानू तो आपड़े पहलो पॉइंट थायो के पॉइंट A is 40 mm एबव HP and 10 mm in front of VP आटलू याद राखवानू HP ना रेफरेंस मा होई तो ये elevation थाये अनने elevation ने डेस थी दर्षावानू अनने VP ना रेफरेंस मा जे कई किदू होई तो इट विल बी यार प्लान एब प्लान ए ये थी दर्षावनू अनने nomination छे पराबर तो 40 mm एबव HP अनने 10 mm in front of VP in front of सब्दा आवे तो XY line नी नीचे आवे above के बिलो HP होई तो XY line नी उपर अथवा नीचे आवे अब़े second point जो ये point B is 35 mm बिलो HP and 20 mm in front of VP तो 35 mm बिलो HP से तो ये बिलो HP मतलब XY line नीचे 35 mm बिलो HP HP ना reference मा शे B point तो ASU थाशे B dash थाशे elevation अनने 20 mm in front of VP तो in front of VP से ये पण आपड़े नीचे जावे तो ये आपड़े आपड़े नीचे आनि आज लाइन मा ये थी 20 mm माप लेवानू अनने ये थाशे आपड़ू B तो 20 mm में प्लान थायो अने 35 mm में elevation थायो तो आप point B नो elevation अने प्लान थायो ये प्रोजेक्शन अब point B third is point C is 20 mm above HP 20 mm above HP तो ये आपड़े 20 mm अप लेवानू उपर नी साइड HP छे एटले ये थाशे C-20 mm above HP थायो अने second position सुझे 30 mm बिहाइंड विपी अब बिहाइंड विपी एटले ये पाच्छन नी साइड केवाए अने पाच्छन नी साइड नो आपड़े प्रोजेक्शन दोरिए तो xy लेन नी उपर आवे तो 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 आपड़े दूरवानू 30 mm आना थी उपर xy लेन थी तो ये थासे C एटले के plan अने ये आपने डाइमेंशन येनू तरस हाई है तो पॉइंट C 20 mm एबाव HP अने 30 mm बिहाइंड विपी कोई पन पॉइंट नी बे पोजीशन आपे तो आपड़े ना प्रोजेक्शन दोरिए शकाए अने तो आपड़े लोकेशन फिक्स थाई शके नाव पॉइंट नूमबर 4 पॉइंट D is 25 mm बिलो HP एंड 40 mm बिहाइंड विपी बिलो HP इसे तो XY लाइन नी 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 चे HP थी नी चे 25 mm 25 mm बिलो HP HP होई तो ए D पॉइंट नोशु थाशे D dash एंड 40 mm बिहाइंड विपी तो बिहाइंड विपी शे तो इट विल कम अन अबाव XY लाइन तो 40 mm ऊपर दोर वानू आपड़े ओं हैं डाइमेंशन प्रमाड़े नथी दोर तो आप 40 mm बिलोड़े शे 30 mm बिलोड़े लाइन वर लागे शे परावर डाइमेंशन प्रमाड़े नथी दोर तो तमारें डाइमेंशन शाथे दोरवानू शे स्केल लाइन तो आप 40 mm आपड़े शाशे वीपी ना रेफ्रेंस माँ शे तो ए आपड़े शूस शाशे प्लाण अन्य प्लाण ने आपड़े small dc दर साहिए शे तो आथाया point d ना एलिवेशन अन्य प्लाण नाव point टंबर फिफ्थ e is 15 mm बिलो hp 15 mm बिलो hp बिलो hp एटले x y लाइन थी नीचे अन्य 15 mm छे तो ए सुथरसे e dash अन्य 45 mm in front of vp in front of vp एटले a पण x y लाइन थी नीचे आवे a याद राखवानू तो आनी आज लाइन 45 mm नीचे करवानी x y लाइन थी vp ना रेफ्रेंस मा छे टले प्लान थासे 45 mm आपड़े तो e dash बराबर तो आर इतना 5 पॉइंट आपड़े कवर करया point a, b, c, d अन्य e 5 पोजिशन अलग-अलग थाए hp थी उपर vp नी सामे hp थी नीचे vp नी सामे hp थी उपर vp नी पाछळ hp थी उपर आईया आने vp नी सामे अटले point अईया थाए hp नी नीचे आने ovp नी शामे तो point अईया थाए hp थी उपर अने vp नी पाछळ तो अईया point थाए अपड़े यह माणा से 134 पोजिशन observation थाएशे तो hp नी उपर vp नी सामे vp नी पाछळ hp नी नीचे vp नी सामे vp नी पाछळ ए पोजीशन में ध्यानमा लई औने तमारे आना प्रोजेक्शन दूरवाना होई सपोज आ पोईंट छे तो आहिया आनो प्लान थाए उपर थी जो यह एटले तो ए प्लान आहिया थी रोटेट थाई तमने एकस वाई लाइन नी नीचे देखाए अने आनो एलेवेशन छे आ सपोज A छे तो यह एलेवेशन थाए A डेस एकस फ़ाइ तो आनो प्लान छे A तो आहिया देखा छे Now, the problem number 1, projection of point of various stand points, we have discussed 5 points earlier. Now, next point 6, point number F is in V P and 30 mm below HP, 7th is point G is in V P and 50 mm above HP, 8th is point H is in HP and 25 mm in front of V P, 9th is point I is in HP and 30 mm behind V P and last point J is in HP and V P both. Now, the point F is in V P and 30 mm below HP, so point F is in V P and 30 mm below HP. So, point F is in V P, V P means in X Y line point, V P is in F, so this is the plan and F is there is a way. And second position is 30 mm below HP, so below HP means X Y line is 30 mm and HP will become F dash, and here we have 30 mm mention. So, F is in V P, so the plan is in V P and X Y line is 3 mm below HP, so this is below HP, so this is below HP and HP is in F dash. . Now, next point is G is in V P, G is in V P, G point V P na reference maan se, to ae thashe, G and 50 mm above HP, to HP is 50 mm upar. . Now, point H is in HP and 25 mm in front of V P. . . . . . . . मां से point H HP मां से तो H dash थसे यह याद राखवानू HP मां से तो H dash आने VP मां होई तो G यह याद राखवानू बराबर HP ना reference मां होई तो यह elevation थाए आने elevation आपड़े dash थी दरशाए next position is 25 mm in front of VP तो in front of VP ये तले नीचे आऊशे तो 25 mm VP थी नीचे अने VP सब्दा आवे ये थाशे H VP ना अनु संधान मा होई तो H HP ना अनु संधान मा होई तो H dash ये याद राखवानू H dash मतलब elevation अने H मतलब plan तो point H नो plan अहिया आऊशे elevation अहिया आऊशे now next point I is in HP I point HP मा होई तो ये थाशे I dash अने 37 mm VP थी पाछड 30 mm behind VP तो behind VP होई टले x y line नी उपर जाशे 30 mm अने VP ना रेफरेंस मा होई तो ये शूँ थाशे plan ये टले के I and last point J is in HP and in VP बोथ बन्ने अन्दर अच्छे तो J एटले के elevation J dash अन्य प्लान J elevation अन्य प्लान बन्ने x y line उपर जावसे कोई distance नथी बन्ने point HP अन्य VP मा होई शेटले के corner मा होई आन्य अन्य elevation अन्य VP elevation अन्य प्लान ये त्यानो त्याँ आवसे x y line उपर जावसे तो आ प्रमाणे 10 से 10 position अलग-अलग कई position के x y line नी उपर जेके निचे ये कियो रितना decide थाए तो HP थी उपर होई तो उपर बिलो होई तो निचे मा पावे VP नी सामे होई तो निचे आवे अन्य VP नी पाछड होई तो उपर मा पावे next point सुध्यान राखवानू के HP ना संदर्ब मा होई तो ये dash थी दर्शावानू elevation बने अन्य VP ना संदर्ब मा होई तो ये थी दर्शावानू ये plan बने आ वस्तु याद राखशो तो projection of point तमने easy ले आवड़ी जेसे I hope you understand Thank you for watching this video